Hello students, कैसे हैं आप सभी? I hope you all are doing good. मैं हूँ आपकी economics educator गौरी जादोन and welcome back to Magnet Brains. एक ऐसा channel जो provide करता है free and quality education. अगर मैं CBC की बात करूँ, तो kindergarten से लेके 12 standard तक की सारे ही courses absolutely free हैं. प्लस NCRT solutions और most important questions भी हम provide करते हैं, जो आपका examination point of view से बहुत important है. We also have a Hindi Medium channel, जहांपे हम class 6 से लेके class 12 तक की सारे ही courses को absolutely free of cost cover करते हैं. सिर्फ CBSE नहीं हम और 20 state boards को cover करते हैं, जैसे की UP board, Bihar board, MP board, Rajasthan board and Delhi board. तो आपको सब सारी चीज़ें एक ही जगा मिल चाहेंगी. We also provide e-notes and e-books, जैस की link description box में given हैं, तो एक बार जाके आप ज़रूर check out कर सकते हैं. So without any further due, like, share and subscribe कर दीजे चानल को. क्योंकि इससे अच्छा चानल आपको मिलेगा नहीं, जो आपके लिएक one stop solution है, पूरी school education का, आपको सारी चीज़ें यहांपे मिल चाहेंगी. NCRT solutions, important questions, प्लस आपके हर topic wise हम एक चीज़ों को cover कर रहे हैं, सारे topics को. तो इससे अच्छा चानल आपको कहीं मिलेगा, तो without any further due, like, share and subscribe कर दीजे. तो जैसे की microeconomics हम पढ़ रहे थे class 11th में, according to CBSE, हम already एक theoretical portion उसको complete कर चुके हैं. क्या क्या पढ़ा थे हमने इक बाद quick revision करते हैं, सबसे पहले हमने पढ़ा कि economy क्या होती है, हमने जाना कि economy is a system where people get a chance to earn a living, है ना, तो हमने वो सारी चीज़ें पढ़ी, फिर हमने पढ़ा कि economic problem क्या होता है, scarcity क्या होता है, then central problems of economy को पढ़ा, उसके बाद हमने बहुत ही important concept क्याना है, उसका rotation कैसे होता है, shift कैसे होता है, यह सारी चीज़े पढ़ी, positive और normative statements के बीच में अंतर पड़ा, मैं एक exercise भी कराई थी, जिसमें आराउंड मैंने 8 questions अराउंड लिये थे, और मैंने अपको बताया है कि कौन सा positive है, कौन सा normative है, and then हमने last में डिसकस किया था कि भई, micro, macro के बीच में difference क्या होता है, जो बहुत important है आपके examination pointer view से, तो हमारा एक part A में जो बोल सकती हूं, आपके chapter number 1 का concepts clear वाला जो theory था, वो हमारा complete हो चुका है, कोई भी doubt हो, comment section में आप मझे बता सकते हैं, लेकिन बहुत ही important हमारा आता है, कि हमने जो पढ़े लिया है, क् यहां में उसके questions को answer करना आता है, उसको test करने के लिए हम करने वाले हैं, NCRT solutions, यह NCRT solutions के बाद कहानी रुखने नहीं वाली है, हम MCQs भी करेंगे, और साथ में most important questions को भी discuss करेंगे, तब जाके आपका chapter number 1 over होगा, तो अभी खतम नहीं हुआ है, अभी तो सिर्फ एक हमने part complete क्या है हमारी कहानी का, अभी बहुत सारी चीजे बची है, बहुत attentive रहना है, energetic रहना है, hopefully आपको यह सारे answers आते हों, क्योंकि हमने यह सारी चीजों को already पढ़ चुका है, लेकिन कोई भी doubt हो, तो हम उसको clear करने के लिए, मैं आपको यहां पर solutions ही बताऊंगी, ठीक है, आपक को भी comment section में मुझे अपने answers लिखके बताने हैं, पूरा paragraph wise मत लिखना, छोड़ी चोड़ी topics लिख सते हो, point wise तो उसे मुझे clarity आजएगी कि क्या आपको समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, चलिए स्टार्ट करते हैं, आज की class जो की हम discuss करने वाले हैं, N-C-E-R-T questions, ठीक है, चले हांगे, चलो, number one question जो हमारा है, that is, discuss these central problems of an economy, अब देखो, यह चीज यहाँ पर है, central problems of an economy, इसमें कई बार लोग गलती क्यों करते हैं, क्योंकि हमने दो चीज़े पढ़े हैं, एक हमने पढ़ा है, कि economic problem of choice के बारे में हमने पढ़ा था, जहाँ पर हमने allocation of resources कैसे होता, उसमें भी तीन चीज़े आती हैं, और central problems of an economy में भी तीन चीज़े आती हैं, तो बच्चे कई बार confused हो जाते हैं आप सभी है, कि कौन सा वाला में पार्ट attempt करना है, तो देखो, central problems of an economy जो है topic अलग है, और allocation of resources आपका topic अदम ही अलग है, तो दोनों में बीच में difference है, तो उस को आपको याद रखना है, पहले मैं आपको यह वाली चीज़े बता दूँगी, तो साथ में allocation of resources में क्या answer है, मैं वो भी आपको बता दूँगी, तो सारा जो doubt है ने एदम clear हो जाना है, ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहला जो question है हमारा, discuss these central problems of an economy, 5 seconds दे र 1, 2, 3, 4 and 5, लिख दिया, कर दिया, सबने type में सारे comments चेक करती हूँ, तो मैं देखोंगी भाई किस-किस ने कैसे लिखा है, तो बिल्कुल भी इससे आपको revision ही होना है, तो आपको बिल्कुल भी बचना नहीं है, है ना, तो आपको attend करना है question को, सबसे पहले, central problems of an economy, हमारी 3 problems होती है, कौन concept होती है, एक होता है हमारे पास what to produce, ठीक है, दूसरा हमारे पास होता है how to produce and third होता है हमारे पास for whom to produce अब देखो, मैंना एक चीज़ के लिए कर देती हूँ, उसके लिए मैं मैं extremely sorry, मेरी हैंड वाइटिंग को जादा ही सुन्दर है है ना मैं जानती हूँ, लेकिन still I am working on it, कि मैं कोशिश कर रही हूँ, कि मैं बहुत आराम से लिखूँ ता आपको मेरी handwriting में समझ जाए तो जब मैं लिख रही हूँ, उसको मैंने text form में provide किया है, ताकि आप लोग confused ना हूँ, तो जब मैं लिख रही हूँ, मैं क्या बोल रही हूँ, उस पर भी आप लोग ध्यान देना, लेकिन in the coming sessions आप देखेंगे कि I work on my handwriting, ताकि आपको और clarity आए, मैं बहुत आराम से लिख अपने का कैसे लिखते हैं, तो सबसे पहले आप बताओगे, एक answer के format में कैसे लिखोगे, सबसे पहले आप बताओगे, वही scarcity क्या होता है, कि limited resources है, इसलिए हमें choice बनानी पड़ती है, कि हम लोग क्या produce करें, कैसे produce करें, और किसके लिए produce करें, तो यही हमारे three problems है, central problems जिस the concept of scarcity, that resources are limited, hence we have to make choice at every point of an point, next आपको लिखना रहेगा, that there are three central problems that we discuss, and why do we call it central problems, is because the other problems of an economy revolves around it, right, the three problems are what to produce, how to produce, and for whom to produce, पहले आपने one to three करके रिखा, फिर आप उसको ना जैसे कि आपने एक point लिखा यहां पर फिर से एक point लिखो, what to produce, और फिर उसको आप elaborate करके लिखो, इससे आपका paper का presentation बहुत अच्छा होता है, और समझ आता है कि आपने detail में पढ़ा है, समझ आता है कि यह वाले बच्चे ने पढ़ा आई, यह वाला sentence नहीं कि एक line बता दे बाकी में खुद लिख लूँगा, इसससे समझ आता है कि बच् सेंट्रल प्रॉब्लम्स कौन कौन सी प्रॉब्लम्स है हमारे पास, सबसे पहले जो प्रॉब्लम आती हो आता है भाई, what to produce, resources हमारे पास इतने से, wants हमारी इतनी सारी है, और जो इतने से resources है न, उसके इतने सारे alternate uses हैं, तो आपको economic problem of choice करना पड़ता है, कि इतने से resources को मैं कैसे utilize करूं कि मेरी सारी economy एक तरीके से better function करें, है न, तो हमारे पास तीन problem आती है, सबसे पहले आता है, what to produce, क्या ऐसा produce करूं, है न, choose करना पड़ेगा, कैसे situation है मेरी economy की, अगर मेरे पास ऐसा लग रहा है कि हाँ, agriculture foods की shortage है, तो मुझे agriculture goods में जादा एक तरीके से invest करना तो उस time पे हम वो goods पनाएंगे, तो क्या situation है, economy में उसके हसाब से decide होता है, कि what to produce, क्या हमें बनाना है, और कितनी quantity में बनाना है, what to produce and in what quantity, है न, कितनी quantity में बनाना है, आपने decide कर लिया कि हम अगरिकल्चर goods, लेकिन कितनी quantity, इसे अंधा दुन तुम अपने हसाब से कुछ करने वाले, क्योंकि हम यहाँ पर एक तरीके से हमने economics पड़ एक science है, statistical data होता है, उसमें हम चीज़े calculate करते, कनुमान लगाते, estimate लगाते कि हम इतना बनाना है, तो वो सारे चीजों को हमें ध्यान में रखना है, ठीक है, next जो हमारे पास आता है, how to produce, ठीक है, कैसे produce करना है, पहले तो आपने सोच लिया what to produce, second जो problem हमारे पास आती है how to produce, how to produce का मतलब technique, method, सोच तो लिया कि मैं यह बनाओंगा, पर बनाओगे कैसे, यह तो सोचो, तो उसी को हम बोलते हैं how to produce, अब दो तरिके के techniques होती है, एक होती labor intensive, एक होती capital intensive, labor word में ही labor आ रहा है, मतलब आपके पास जब ज़्यादा human resource रहता है, ज़्यादा labor रहता है, तो आप उस type की techniques को use करते हो, ताकि लोग को employment भी मिले, और capital क्या होता है, जो machines वो करा का use करते है, ठीक है, last हमारा segment आता है, हाँ, question mark ज़रूर लगाना है, sorry, मैं भूल गई थी, ठीक है, question mark ज़रूर लगाना है, third हम हमारे पास आता है, for whom to produce, किसके लिए बना रहे हो, आपके end consumers कौन होने वाले है, कि आपके household होने वाला है, government होने वाला है, firms है, आप international market के लिए बना रहे हो, वो भी आपको चीजों ध्यान में रखनी पड़ती है, ठीक है, तो ये तीन हमारे कुछ problems हैं, central problems इनको हम discuss करते है इतना clear हुआ, कैसे answer को attend करना है, समझ आया, हम कैसे attempt करेंगे question को, किस तरी किसी चीजों को लिखेंगे, is that clear, good, चली आगे बढ़ते हैं, तो question number one का answer ये रहा, हम already discussed कर चुक है, लिक हमने एक बाद क्विक रीडिंग, जैसे कि मैंने बताया, the allocation of scarce resources and the distribution of final goods and services are the central problems of an economy, ठीक है these are what to produce and in what quantities, जैसे मैंने आपको बताया था, so an economy has to decide what goods and services are to be produced, in what quantity as resources is available, in limited quantity and also it has alternate uses, देखो ये वाली जो लाइन है न, फर्स चाप्टर में, कम जगम सो हो ऐसे जादा repeat होनी है, तो इसको तो आप याद ही कर लो, मैं बूलूँगी, क्या है, देखो इसका मतला समझाया था, economy में resources care है, scare के साथ, वो resources क्या है, limited भी है, उसके alternate uses भी हो, साथ ही में, लोगों की wants का भी खतम नहीं होती, वो ही चीज़ को हम हजार बार लिख रहे हैं, तो इस अच्छा हम उसको याद कर लें, समझ तो चुके ही हैं, एक बार उसको हम याद कर लेंगे, तो वो बार बार, पोट eurd, clothing, housekeeping,asah恐, to have more luxury goods, whether to use more resources in education and health, or to use more resources in building military services, बिल्दे करना चारे हो, housing products पनाना चारे हो, clothing e products, agriculture products पनाना चारे हो, mольitary uses के लिए लिए economic products बनाना चारे हो, ONLY GO BINstes them on you, but you have to decide, तो decide करने को क्या बोलेंगे what to produce and in what quantity देखो कई बार हम ना अधी चीज़े लिखते है what to produce आपने लिख दिया आपने लिखा ही नहीं आंसर में कि वह इन what quantity भी लिखना है फिर आपके marks deduct हो जाते है then you fight with your teachers आपको पूरा question attempt करना है आधी अधूरी information दोगे ना ता आधी अधर ही number मिनने वाले है तो पूरी चीज़े लिखो what to produce तो लिखे रहो साथ में यह भी लिखो पूरा question attempt करना है जो भी वच्चे वीडियो देख रहे है ना इन सब चीज़ों पे marks तो बिलकुल ही कटने चाहिए तुम लोग के ठीक है चलो यह वाला समझ आया पहला point what to produce and in what quantity next है हमारे पास how to produce कैसे बनाना जिसमें हम लोग डिसकर्स करते है टेक्नीक का methods का ठीक है it is very important for an economy how to produce which of the resources to use in the production of each of the different goods and services whether to use more labor ठीक है labor और more machines machines को म क्या बोलते है capital intensive भी बोल सते है ठीक है capital intensive labor intensive इसको म LIT लिखते है और CIT लिखते है लेके नापको examinations में full form लिखना है ठीक है full form लिखना है shortcuts नहीं चलेंगे shortcuts लिख भी रहे हो तो make sure आप racket में उसका full form लिखेंगे next है हमारे पास third problem of an economy that is for whom to produce किस के लिए बनाना है to it is generally means the distribution of final goods यहने आपके end users कौन है who gets what and how much किसको कितना मिल रहा है किती quantity में मिल रहा है whether or not elementary education and basic health services should be available freely for everyone in the economy ठीक है done clear हुआ आप सभी का यह वाला question इसमें कोई दिक्कत्य नहीं हो कि जब भी central problem समें economy की बात आगी तीन questions हमारे पास what to produce how to produce for whom to produce ठीक है what to produce के साथ एक और अमेलोजी उस करनी है in what quantity ठीक है और second वाले में how to produce में आपको labor intensive capital intensive का word का mention करना है जितना detail में और to the point आप लिख रहे ना detail in the sense यह नहीं बोल रही पुरा paragraph लिख दो बरके यह नहीं detail मतलब पॉइंट पाइस में सब पॉइंट कौन कौन से आ रहे यह सब चीज़े लिखोगे ना तो समझ जाएंगे माम की हां बच्चे ने अच्छे उसे पढ़ाई करिए तो आपको अच्छे माक्स मिलेंगे यह क्लियार हुआ सभी का आगे बढ़े चलिए question number two hopefully सबकी energy अभी भी उतनी है है ना बहुत energy करना है क्योंकि हम डिसकर्स कर रहे हैं ncrt solutions chapter number one microeconomics अगर आपको concept समझ जा रहे हैं वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक आपको करना है शेर आपको करना है और कॉमेंट में अंसर दरूर बताना है ठीक है what do you mean by the production possibility of an economy अब देखो यहां पर गलती होती है यहां पर क्या पूछ रहा है production possibilities यहां पर हम कर्व की बात नहीं कर रहे हैं बच्चे क्या होते हैं यह दो शब्द पड़ें लगे पड़ें schedule बनाने में graph बनाने में सब बना देंगे जो हम रियाद करके आ हैं question तो पड़ो question में पूछ ही नहीं रहा हो तुम है बनाने के लिए बहुत simple सा question पूछ रहा है कि economy में जैसे कि हम production possibility की बात करें उसका मतलब क्या है बस ना उससे तुम से graph पूछा ना schedule पूछा कुछ नहीं पूछा ना assumptions पूछे तो अपने मतलब से बस ही होता है हम मैं हम तो अपने economy, frontier की बात नहीं कर्व की बात नहीं तो simply पूछ रहे है कि भाई production possibility word में नाम चुपा है हमारा production का मतलब क्या होता किसी भी चीज की manufacturing possibilities क्या होती है तो number of combinations तो वह हम देख रहे है कि number of combinations जो हम produce करते हैं अब जैसे कि production possibility economic terms में उनली two goods की पढ़ रहे है तो दो goods के क्या क combination हो सतते हैं उसी को production possibility कहते हैं ठीक है with the given resource and technology इसका answer discuss करें सभी चलो the collection of all possible combinations of goods and services that can be produced from a given amount of resource and a given stock of technological knowledge is called the production possibilities of an economy यह कौनसे में आता है basically two or three marks वाले questions में आता उसे जादा वाले questions में नहीं आता पर यही दिखकर थे न हम question को समझेंगे नहीं बस एक word पकड़ लिया पूरा हम कहानी लिखने लगए तो ऐसे नहीं चलेगा ठीक है क्या पूचा गया था production possibility और देखो से उसका चार लाइन का answer है आप पूरा graph बनाने चले हो तो ही सारी चीजों का ध्यान रखना है यह वाला question समझाया clear हुआ चलिए great next question है अब आया ना question हमारे पास what is production possibility frontier अब आया है जिसको में हम बोलते हैं PPC ठीक है या PPF इसको हम PPC भी बोल सकते हैं गलती सा अगर तुम्हें PPC आगा तो बोलेंगे में कौन सी PPC हमने तो सुना ही नहीं है पड़ा ही नहीं है कुछ होते हैं आप सेन माइंड जिनको पूर तो टरीके से आपको रहना है और सारी बातो को पूरा समझना है अब यहां पर बना सत्तने मां को डे डेन करता है कि कितने मांकल अप्स को कैसिचन गाफ को थे ब्लाग कार्च क टया आए तो जाद teacher वो ग्रास वगरा बनानी की जरुवत नहीं है आप simply बस ऐसे भी ट्रॉव कर सकते हो हना कि PPC downward sloping होता है concave to the origin होता है क्यों होता है downward sloping because to जैसे जैसे जो resource and technology को हम shift करते हैं वो equally efficient नहीं होते इसलिए production level गिरता है तो downward sloping है concave क्यों है भाई क्योंकि MRT और MOC increasing रहता है इसलिए concave to the origin रहता है production possibility frontier बताता है graphical representation है दो goods का ऐसे combinations का जो given resource and technology के साथ बन सकते हैं और frontier curve की line पे जो भी products रहते हैं उसको हम क्या बोलते हैं कि वो हमने बहुत efficiently अपने सारी चीज़ों को employ कर रखा है resource and technology को अगर curve के अंदर हमारा आ रहा है तो मतलब यह वो combinations है मतलब जिसमें आप अपने resources और technology को अच्छी से use नहीं कर रहे तो आप भेतरीन तरीके से use करना शुरू कर दीज़े अलगा curve के बहार है आसमान में है अलगी हवा में उड़रे मतलब यह वो options हैं जो आप अभी अचीव नहीं कर सकते तो यह सारे पॉइंट जैसे कि मैंने PPF मेरे दिमाग में आया यह सारे points मेरे माइंड में तुरंत आजाने चाहिए ठीक है तो आपको भी comment section में बताना है कि कौन कौनसे questions आप जैसी देख रहे हो तो आपके दिवान में क्या आ रहा है यह से पता चलते clarity आती कि हमारा जो concept है कितना clear है यह वाला point समझाय है सभी को चलिए इसकास करते हैं यह वाला answer तो जैसे कि मैंने बताया कि यहां पर आप ऐसे कर्फ बना दो जरूरी है कि हर भा schedule बनाओ आप देखो कि कितने number of marks का वह question है ठीक है now a curve showing different possibilities of two goods that can be produced with efficient utilization of given resource and technology that is known as production possibility frontier मतलब पहले बात तो जब frontier आगया curve आगया मतलब graphical representation है तो पहली लाग यह होती है it is a graphical representation किस चीज का पही combination of goods कौन से goods अभी हम दो गोड से ले रहे combination of two goods that can be produced with given resource and technology because हमने assumptions पड़े हैं जिसमें resource and technology हमने constant रखी थी पर ठांस्परेबल थी ठीक है next है हमारे पास in the above representation a production possibility frontier between cotton and corn has been drawn हमने यहां पर रहर किया है ठीक है जहां भी point a b c d e यह वाले जो points है which lie on the line that is on the curve represents the situation when the resources of the economy are fully utilized तो यह जो a b c है हमने बहुत अच्छे से बहुत अच्छा काम किया है well done वाला काम किया है यह ना star वाला काम किया तो आप अच्छीव नहीं कर सकते उस चीज़ को तो आपको कहां रहना है production possibility according आपको यह कर्फ में रहना है अगर आप यह कर्फ पर रह रहे हो मतलब आपने अपने अपने सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से यूटिलाइस करने की कोशिश कर यह अच्छा काम कर लें उसक सबसे में कैसे आंसर करना है ठीक है हर बार स्केडियूल की जरुवत नहीं होती है next discuss the subject matter of economics अब देखो subject matter पर बाद में आना सबसे पहले आप economics को define करना एक ऐसी study जो decide करती है in terms of scarcity हम लोग कैसे choice में करें उससी को में economics बोल सकते हैं तो पहले आप economics को define करो फिर आप subject matter पर आन माइक्रो का मतलब होता है कि individual unit of economy को study कर रहे हो macro का मतलब होता है aggregate level पर study कर रहे हो तो यह एक तरीके से आपको answer करना है है ना चारिए इसका पूरा explanation देखते हैं discuss the subject matter of economics so the subject matter of economics has been studied under two broad branches that is microeconomics and macroeconomics तो पहले पूरा microeconomics को explain कर दीचे अब देखो इसमें difference between नहीं पूछा है तो आपको difference between ऐसे बनाने की जरूवत नहीं है आप बनाओंगे तो गलत नहीं होगा लेकर मापको just in case बोट लिए आप points में भी explain कर सकते हो कि microeconomics क्या है macroeconomics क्या है ऐसा difference between बनाना it's not compulsory ठीक है अब कोई क्रीडिंग करते हैं in microeconomics we study the behavior of individual economic agents in the market for different goods and services and try to figure out how price and quantities of goods and services determined through the interaction of individuals in these markets यहां पर decide कर रहे हैं कि microeconomics में price determination होता है small level पर होता है individual unit of economy को study करते हैं next हमारे पास होता है macro level पर हम aggregates को study करते हैं इसे के aggregate demand aggregate supply को study करते हैं we try to get an understanding of the economy as a whole by focusing our attention on aggregate measures and as total output employment and aggregate price level we are interested in finding how the levels of these aggregate measures are determined and how the levels of these aggregate measures change over time है ना पूरी economy को as a whole की तरह हम study करते हैं कि भाई क्या-क्या उसमें चीज़े चेंज हो रही है किस तरीके सो में function करना चाहिए ठीक है तो यह समझ आया हाँ one second I completely forgot है ना एक बार आप screenshot भी ले लीजेगा सारे answers का है ना question number one का एक बार screenshot ले ले लीजे done चलिए second वाले का आप लीजेए यहाँ पर screenshot question number second का very important है कि कैसे हमें questions को answer करना है जरूरी नहीं कि हर चीज में आप ग्राफ बनाना हो ठीक है question number three again इसका screenshot लीजे done question number four discuss the subject matter of economics done question number five discuss or distinguish between a centrally planned economy and a market economy economy ठीक है यह भी question आपसे बुल्कुल पूछा जाता है कि सेंट्री प्लान एकॉनमी कैसी होती है market economy कैसी होती है उन्हों के बीच का क्या difference रहता है ठीक है जैसे कि सेंट्री प्लान में दिया हुआ है कि यहां पर basically तरीके से government का intervention रहता है हर तरीके से production factors of production अभी को पता है कौन-कौन से होते है लांड लेबर ओके capital enterprise यह सारे land labor capital entrepreneurship या enterprise हम बोल सकते हैं यह हमारे factors of production होते हैं ठीक है तो यह सब जो control में किसके रहते है government के एक तरीके से तो हम क्या बोल सकते है वो century plant है market economy एक तरके से free flow economy हमारी रहती है ठीक है बस study कर लेते हैं इसको सबसे पहले हमारे पास आता है centrally planned economy ठीक है means of production are owned by government जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कौन-कौन से factors of production है हमारे पास land labor capital and enterprise enterprise जैसे भी आपसको प्रणांस करना चाहें चलेगा तेको प्रनांसियेशन ना अलग अलग होता है कोई लोग इसको economics बोलते है कोई economics बोलते है कोई economics बोलते है इस fine ठीक है जैसे कि हम बोलते economics that is also fine तो कोई दिकत नहीं है उसमें market economy means of production are owned by the private individuals मतलब यह profit oriented है यह profit oriented इतना नहीं है centrally planned is more for the welfare और यह profit orientation के लिए काम करता है the main motive of production is social welfare ठीक है the main motive of production is profit making देखो मैंने ना terminology भी बहुत easy रखी है क्योंकि books बागेरा में बहुत ही जाता tough तरीके से दिया रहता है कई बार तो आपको तो देखके एक सबसे पहले tension आजाती कि है कैसे याद रहेंगे इसलिए मैंने बहुत ही जाता simple English में इन चीजों को बनाया है तरीके से हाई तरीके से maintain करते हैं लेकिन इसमें आपको concessions वगेरा centrally plan में मिल जाते हैं क्योंकि government हरी चीज को look forward करती है लेकिन private में अपना थोड़ा अंधरदुन वाला चलता है वो कई बार चार्च कर लेते हैं Monopoly वगेरा भी चलती है ठीक है The production is governed by planning mechanism that is according to the government plans that is by demand and supply The inequality of income is low because यहाँ पर government रोल प्ले कर रही है कोशिच कर रही है कि social welfare हो यहाँ पर इनकम इक्वालिटी जादा होती है because यह लोग तो सिफ एक तरीके से profit earning के लिया है तो लोगों के लिए काम करना is not their major concern Their main concern is to earn more and more profit तो उसमें कहीं न कहीं वह gap जो है equality जो है वह बढ़ जाती है ठीक है एक बार इसका सभी जल्दी से screenshot ले लीजे ठीक है ले लिया सभी ने screenshot कोई issue तो नहीं हुआ चले ठीक है यह सारे ही आपको अपने copies में भी बनाना है ताकि आपको हरी चीज याद हो बहुत सिंपल English है मैंने इस चीज़ आपको प्रोवाइड कर रही है आप बुक वगेरा से देखेंगे तो कई बार बहुत complicated language रहती है तो हमारी लिए उसको याद करना बहुत difficult हो चाता है That is why I have given this यह आपके लिए easy to remember होगा और आपके लिए अच्छा रहेगा ठीक है next question पर आते है What do you understand by positive economics analysis positive and normative हमने पढ़ाए ठीक है positive मैंने क्या बोला था एक तरीके सा हमें क्या बताता है reality कि भई इंडिया की population बहुत जादा है यह reality है ठीक है इंडिया में unemployment rate है बिल्कुल है unemployment हमारे इंडिया में है ठीक है और कोई जैसे कि हम जो real life problems को discuss कर रहे है कि inflation अभी rise पे चल रहा है तो यह सारे क्या है यह facts है ठीक है these all are facts तो यह क्या है verifyable है क्योंकि हम इसको verify कर सकते हैं चीज already reality है हम उसको statistical data के थूँ analysis के थूँ verify कर सकते हैं लेगे वही मैं बात करते हैं normative economics की उसमें क्या होता है मैंने normative साबको बला तो याद रेटन relatives जैसे कि वहर चीद में suggest करते रहते हैं तोकटा की चलती रहती है अरे यह कर लो पूप कर लो अगर ऐसा हो जाता तो वैसा होता यह करना चाहिए तो इसने यह क्यों कर लिया तो वैसे ही एक तरीके से normative economics में हम suggestions provide करते हैं कि यार ऐसा होना चाहिए जैसे कि मैंने आपको एक fact बताया कि इंडिया में unemployment है यह fact है तो हमने क्या suggest कि कि यार government को कुछ काम करना चाहिए कि unemployment level कम हो तो यहां पर मैंने suggest किया should be, would be, must be ऐसा करना चाहिए जब भी ऐसे शब्दों का प्रयोग हो रहा है ऐसा situation मन रही है तो हम उसको normative science में लेते हैं और यहां पर क्या है यह positive science में है ठीक है जहां पर facts की बात हो रही है reality की बात हो रही है examples दोगे ने, comics में जत्ता जादा उतने जादा marks भी मिलते हैं उतने जादा concept clear रहता है हमें definitions याद नहीं रहते हैं और से examples ही हम फिगर आउट कर सते हैं क्या हमें कैसे answer करना है so that is why it is very important कि आप अपने examples भी याद रखे और examples को जादा से जादा लिखे ठीक है चली positive economics deals with what is, what was and how an economic problem facing the society is actually solved by analyzing various positive statements and mechanism these statements can be tested proven or disproven and do not involve any personal value judgments मतलब जो है so है हमारे हाँ poverty है तो मैं जो situation है उसको वैसे ही बता रही हूं आपको कुछ अलग नहीं कर रही है तो मतलब क्या है कोई personal value judgments नहीं है लेकि normative में personal value judgments बिल्कुल रहते हैं ठीक है example इसका है that India is an overpopulated country यह तो सच्चा ही है कि overpopulation तो है population को control करने की बहुत जरूवत है हमें next है हमारे पास India have adopted mixed economy बिल्कुल हमारी mixed economy चलती है जहां पे central or private दोन एक partnership की तरह काम करते हैं welfare भी रहता है profit orientation भी रहता है दोनों चीजों को mix करके ताकि Indian economy अच्छी से develop कर पाए तो दोनों का ही हमारे पास एक तरीकी से mixture है that is mixed economy clear? इसका screenshot ले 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 सभी जल्ली जली ले ले लेना screenshot है quickly लिया सभी ने screenshot कैसे लग रहा है session पहले मुझे बताओ कैसा लग रहा है session कि सारी चीज़े समझ आ रही है कि नहीं आ रही है comment section मुझे like बताओ और like करो video को जल्दी से ठीक है? चलो next है हमारे पास what do you understand by normative economics इसका answer मैंने पहली बता दिया तो मैं जब मैं positive की बात कर रही थी है ना? तो directly हम answer पे आ जाए चलो normative economics analysis deals with what ought to be or how an economic problem should be solved कैसे चीज़े होनी चाहिए? क्या हमें करना चाहिए? कैसे सुधार हो? ठीक है यह सारी questions को कौन answer करता है normative economics now the normative statements that cannot be tested as they involve personal value judgments अब किसी की opinions और इन सबको आफ जाच नहीं कर सकता है अब कोई data verify नहीं कर सकता तो इसलिए इसमें कोई भी data verification नहीं होता है for example government should encourage private companies to accelerate the pace of industrialization accelerate का मतलब क्या होता एक तरीके से हम करता ना गारी में accelerate परके तेजी से भगते तो वैसी सजेस्ट करता है कि government को भी कुछ ऐसा करना चाहिए कि हमारी economy तेजी से भगते उसके लिए उनने क्या बोला कि private companies को आप encourage करो तो वह चीज बोल रहे हैं तो यहां पर हम क्या बात कर रहे हैं एक तरीके से सजेस्टिव है सजेशन देरी कि ऐसा करना चाहिए परसनल उपीनियन है हमारा तो यह हमारा normative हो गया प्लीज गेव एक्जांपल्स एक्जांपल्स के मिना अपने दिमाग में concepts को clear करो और यह बुलकुल आपके एक्जांपल्स रहने चाहिए आपके दिमाग में ठीक है? चलो, next question पर बढ़े इसका screenshot ले लिया था क्या? चलो एक बार फिर से ले लो दान? आगे बढ़ते हैं Question No.8 Discuss Sorry, Discuss एक बातों distinguish को बार बार discuss बढ़ रही हूं Distinguish between Microeconomics and Macroeconomics दोनों के बीच में difference बताईए बहुत बार बार आएगा यह question ठीक है Macro में भी पहले chapter में पूछ लेते हैं Micro में भी पहले chapter में पूछ लेते हैं 11-12 दोनों में काम आना है ठीक है मैं फिर से बता रहे हूँ अर्ड़ेड हम इसको बहुत बार discuss कर चुके स्टार्टिंग में भी विडियो आप पिता था कि Micro में क्या क्या आता है ठीक है तो हम अर्ड़ेडी discuss कर चुके हैं एक बाफे से discuss कर लेते हैं से पहले तो आपको यह लिखना है कि पहले यहां पे microeconomics लिख दो microeconomics को और क्या बोलते हैं उसका क्या terminology एक और हम यूज कर सते एक थियोरी बोलते हैं उसको वो थियोरी का क्या नाम है comment section में लिखके बताओ और macro का भी बताओ ठीक है अभी करना है बिल्कुल टाइप इट स्टडी इंडिविज्वल एकनॉमिक यूनिट्स हम अल्रडी पढ़ते हैं कि micro level पर आई से मतलब individual तो मतलब individual economy को हम स्टडी करते हैं उसके यूनिट्स को ठीक है macro में क्या स्टडी करते हैं entire economic unit को हम स्टडी करते हैं next हमारे पास आता है it deals with how prices and quantities of goods and services are determined in individual market individual market को स्टडी करते हैं उसका price determination देखते हैं it deals with how general price level and quantities of goods and services are determined in entire economy यहां पर individual market को कर रहे थे यहां पर पूरी economy का हम कर रहे हैं जिससे की gdp वगेरा हम सम निकालते हैं It uses the method of partial equilibrium that is equilibrium in one market, one sector of an economy के साफ से हम चीजों को देखते हैं वही पे जब मैं बात करती हूं macroeconomics की, तो it uses the method of general equilibrium that is equilibrium in a market, सारही market of an economy, all markets of an economy. Clear हुआ? जल्दी से screenshot ले लीजे. Done? लिया सभी ने screenshot, चलो. Next, the major microeconomic variables are price, individual consumer's demand, wages, rent, profit, revenue, etc. The major macroeconomic variables are aggregate price, aggregate demand, aggregate supply, ये सब वही सारी चीजे हैं. मैंने क्या बोला, ये तो अपरी बुक उठाओ, microeconomics, जो भी तुमें दिख रहा है, index में जितने भी, सारे examples से लिख देना, कोई दिक्कत नहीं है, सही होने वाले है. Cost हो गया, revenue हो गया, एक individual market का, demand लिख दो, supply लिख दो, सारे हमारे microeconomics में जाएंगे, macroeconomics में, national income aggregates आगया, सारे aggregates, supply, demand, inflation, employment, GDP, सारे किसके बातना है, macro के, सर्दत कतम. Next है हमारे पास, its central problems are price domination and allocation of resources. हम देखते कि कैसे resources का locate करें, और क्या हमारी एक तरीकी से price determination होने वाली individual market unit की. और यहां पे हम study करते हैं, determination of level of income and employment in the economy. ठीक है, मुझे आपको comment section में बताना है कि micro, macro को और क्या बोलते हैं, ठीक है, comment section में आपको लिखना ही है. चली, समच आया, एक बाइस का screenshot ले लिए जल्दी से सभी, जल्दी जल्दी लेना screenshot, ठीक है screenshot के साथ notes भी बनाने हैं, जैसी memory full होती ना, जैसी उस पर notification आता है कि memory full हो रही, सबसे पहले हम जाते हैं gallery पे, सारे screenshot जित्ते भी रहते हैं, पढ़ाई वाले, click किया all, delete, तो ऐसे म करना, ठीक या तो अलग से फोल्डर बना लो, उसको फिर्मने drive upload करते चले चाप्टर वाइस, वो आपके लिए बहुत अच्छा राएगा कि जब एक्जाम के पढ़ते हैं, पुल्कोल एक रात पहले हम जब भहराने ही लगते हैं, कहां से पढ़े हैं, क्या करने ही वाह करे वैसे अगर आप स्टार्टिंग से जोड़े हुए हमारे साथ तो यह प्रोब्लम नहीं आनी चाहिए, ठीक है, अगर फिर भी, एंड ताम पे पढ़ेंगो तो आप बहराओगे कम, you will have all the things listed with you, कोई भी चीज आपको दिक्कत नहीं होगी, तो आप वो करसते हूँ, you can make a separate folder in your phone, of all the content है, सारे screenshots का, नहीं तो आप अपने weekly basis पे, या chapter wise अपने notes बनाते चले जाएए, जाकि आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हो, otherwise we will also provide the e-nodes and e-books, जो आपको link description box में given है, तो आप जाके एक बार चेक आउट कर सकते हैं, ठीक है, सबीने इसका screenshot ले लिया था, चलो, अ हमारा खतम हुआ, ये साधा question का segments, टोटर हमने questions को discuss किया, एक quick overview हो गया हमारा, जब NCRT solutions हमने किये, तो हमने काफी चीजों को पढ़ लिया, हमारे point of view से कि हमने क्या-क्या cover किया है, है ना, मैंने आपको ये भी बताया साथ साथ में, क्योंकि chapter number one है, इस लिए तरह डीटेल मैंने आपको NCRT solutions कराए, आने वाले classes में, MCQ भी बढ़ आऊंगी, important questions भी कराऊंगी, we have already discussed का theory, पूरा पार्ट हमने डिसक्स कर लिया है, of chapter number one, so all of these हमने आपको अल्री प्रोवाइड कर दिया है, chapter number one का, और ऐसी आने वाले series में भी मैं सारा आपका पूरा syllabus complete करने वाली हू है ना तो उसकाद आपको विल्कुल टेंशन लेनी के जरुवत नहीं है, because it is absolutely free education and high quality हम प्रोवाइड कर रहे है, साथ ही में सब CBSE नहीं different state boards को भी हम cover कर रहे हैं, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board, हाँ, CBSE के लिए kindergarten से लेके 12th channel तक है, और for Hindi medium channel class 6 से लेके class 12 तक, e-books and e-notes अ सब्सक्राइब करेगा, we are on different social media platforms as well, YouTube पे तो subscribe करना ही है, उसके लाबा Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp, इन सभी जगाओं के भी आपको हमें follow करना है, ताकि कोई भी update आप से miss now, hopefully आपको इवीडियो अच्छा लगा हो, and thank you for watching.